दिल्ले के स्वरूपनगर कुशक नमबर दो में प्रधान प्रॉपटी की तरफ से इलाके में रहने वाले सभी धर्मों के लोगों ने एक सात मिलकर मनाया 88 शुतन्तृता दिवस इस मौके पर समाज सेवी नवीन भोला जी के साथ इलाके के सभी सम्मानित लोगों ने एक सात मिलकर धवजारोहन किया उनका कहना है ग्याजादी के बात से जिस तरह हमारे देश में हिंदू, मुस्लिम, सिक, एसाई एक साथ मिल जुलकर सभी तोहारों को मनाते हैं। उसी तरह आज फिर हमने कुशक नंबर दो में स्वतंतृता दिवस को मनाने का काम किया है। यही एकता और अखंडता हमारे देश की सबसे अलग पहचान बनाती है। परिस्थितियां चाहे कोई भी हो सभी लोग एक साथ मिल कर कंधे से कंधा मिला कर चलते हैं और एक दूसरे के सुख दुख में काम आते हैं। अगर ऐसे ही चलता रहा तो कोई भी देश विरोथी ताकते हमारे भाईचारे को नहीं तोड़ सकती हमारा भारत देश सोने की चड़िया था और सोने की चड़िया ही रहेगा। समात से भी नवीन भोला और इस कारक्रम में पहुचे सभी सम्मानित लोगों ने क्या कुछ कहा आप भी सुनिये। सब्सक्राइब भारत माता की जाए बाकि उतनी पाइद बोलेगे। और आज केवल यह खुशी एक कोने तक नहीं है देश के कोने कोने तक है और हर मजब हर धर्म का व्यक्ति आज देश में तिरंगा हाथ में लिए तिरंगा अपने घर की छत पर लिए केवल एक ही बात क्या रहा है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्ता हमारा और भारत मता की जय है। और हमारा हिंदुस्तान जिन्दाबाद ही जिन्दाबाद था जिन्दाबाद हमें सामेशा की जिए बाता है। स्वतंत्रता दिवस पर ध्वजा रोहन में आसपास की कई कॉलनी के गणमान व्यक्तियों ने छोटे बढ़े, सभी ने भाग लिया और धुमधाम से ध्वजा रोहन के बाद मिठाई बाट कर एक दूसरे को 78 वे स्वतंत्रता दिवस की बधाय दी। सेजर प्रजापती दिल्ली